इस वीडियो में हम देखेंगे जो हमारी node.js की सबसे पहली फाइल है index.js को हम उसको कैसे create करें तो चलिए देखते हैं चेक करदाएं कि हमारे पास node.js है या नहीं तो हम लिखेंगे node-v और enter तो एक वर्जन आया यहां पर अगर यह वर्जन नहीं आ रहा है तो आपको node.js की official website से download करना है node.js को दूसरी बात है कि बनाना है आपको एक empty directory अगर मैं server बनाती हूँ जो कि वैसे already भी है तो मुझे नाम change करना पड़े का लग रहा है एक बड़ बना के दिखती हूँ यह बोल रहा है कि पहले से exist कर रहा है तो मैं आप लोग को दिखाने के लिए बनाती हूँ server 1 क्योंकि server already है तो अब escape अंदर गई मैं cd server 1 अब server 1 के आने के बाद मैं initialize कर दूँगी अपनी प्रोजेक्ट को जो command है npm init-y से तो आप यहां देख रहे हो कि एक package.json की file बन गई है और जो main file है वो है index.js यहां पर आप देख रहे हो package.json की file है तो आप आपको क्या करना है install करना है dependencies को जिसके लिए command है npm install और बाकी जो भी dependencies है उनके नाम तो पहली dependency है आपकी express जो की node.js का framework है दूसरी है body parser जो की body को parse करने के लिए आप यूज़ कर रहे हो तीसरी है course जो की express.js के middleware के लिए की तरह हम use करेंगे चौत ही है mongoose जो की आपके database जो की mongo db database है और जो आपका node.js है उसकी connection को provide करेगा और last है आपका node.mon node.mon जो है यह server को restart करने में help करेगा तो हम करते है enter और यह सारी आपकी dependencies install हो जाएंगी सबसे पहले हम अपने folder में गए server और हमने code space.js से open किया अपना code और अब हम यहां देखते हैं कि हमारे पास है node.module का folder package.json की file और package.json की file तो एक हम नई file बनाएंगे जिसका नाव है index.js यह हमारे project की main file रहेगी इसमें हम सारी dependencies को import करेंगे तो यहां पर हमारे पास जो dependencies हैं उनका नाम है express, course और body parser तो एक एक करके हम उनको import करते हैं तो सबसे पहले हम import कर रहे हैं express को जो express है वो node.js का framework है back-end के लिए use होगा तो और यहां पर करने का तरीका है const लिखेंगे import करने के लिए const express equal to require express और जब हम require के अंदर bracket लिखेंगे तो वो हमेशा आएगा आपका single quotes में single quotes express तो यह आपका express module हमने import कर लिया है index.js file में अब जो दूसरी dependency है body parser उसको भी हम ऐसे ही import कर लेते हैं जो body parser है वो हम use कर रहे हैं body को obtain करने के लिए कहां से network request से network request से body को obtain करने के लिए हम use कर रहे है body parser का यह भी एक dependency है और इसको भी हम ऐसे ही import कर लेते हैं तो यहां पर ध्यान रखने की बाद है body parser में P capital है और ऐसे ही इसको लिखते है require और bracket के अंदर single quotes में लिखेंगे body dash parser तो इस तरीके से हम body parser को भी अपने index.js file में import कर लेते हैं जो तीसरी dependency आती है हमारी वो है course course जो है एक middleware है express.js के लिए तो इसको भी हम बिलकुल इसी तरीके से import कर लेंगे और लिखने का तरीका वही है const course equal to require अब यूज कर लो bracket और single quotes के अंदर लिख लो course तो ऐसे हमने अपने तीनों dependencies को install कर लिया अब से पहले हम एक application बनाते हैं express.js के लिए तो हम लिखेंगे const app एप जो है एक variable है equal to express अब उसके बाद लिखोगे bracket अब आप चाहते हो जो आपका server है एक किसी particular port पर run करें तो उसके लिए आप define पहले से ही decide कर दोगे कि यह इस port पर run करेगा आप चाहते हो आपका port जो आपका server है वो 3000 पर run करें तो आप इसके लिख दोगे एक्सप्रेस.js के लिए वो method है app.use यह method क्या करती है जो भी आपकी dependencies है आप उनको enable कर देती है तो उनको enable करने के लिए आप इस method का use करोगे आपने सबसे पहले तो हम हमने देखा हम dependencies को install करते हैं install करने के बाद उनको import करते हैं import करने के बाद हम उनको करेंगे enable किस method से app.use method से तो हम लिखेंगे app.use उसके बाद जो भी आपको dependency enable करनी है यहां पर हम चाहते कि body parser enable हो तो body parser और body parser से आपको क्या parse करना है क्या obtain करना है हमें करना है url encoded data तो हम लिखेंगे .url encoded data जो url encoded data है इसका एक particular format होता है इसको लिखने का तो हम इसको वैसे ही लिखेंगे तो यहां पर इसके बाद हम लिखेंगे extended true यहां पर brackets के अंदर curly braces के अंदर हम लिखेंगे extended और उसके बाद जो option है true और false तो हम लिखेंगे extended true यह इसका url encoded का format है तो इसको ही हमें follow करना है उसके बाद आप चाहते हो कि आपका course भी enable हो जाए जो आपकी dependency है course जो की middleware है express.js के लिए तो आप चाहते हो कि वह भी enable हो तो आप यूज करोगे app.use method का app.use आपने लिखा उसके अंदर आप लिखोगे course को तो इससे आपकी course dependency है वह भी enable हो जाएगी इसके बाद अगर आप चाहरे हो कि आपको body parser enable हो पहले तो हमने किया था URL encoded data को opt-in करने के लिए अब आप चाहते हो जेसों आपको opt-in करना आपको जेसों को parse करना है तो आप लिखो के app.use body parser.json .body parser.json तो इससे आप json को opt-in कर सकते हो तो app.use method बहुत ही important है तो जो भी dependency है उन सब को import करने में उनका use हो रहा है यहाँ पे हमने body parser को enable किया दो बार एक बार तो URL encoded data को opt-in करने के लिए दूबारा json की data को json data को opt-in करने के लिए और यहाँ पे हाँ json के बाद bracket आएंगे तो अब हम क्या करते है जो हमारा server का root path है उसको एक get request भीजते है get request भीजने के लिए code लिखेंगे हम app.get जो get request है वो कोई भी record को retrieve करने के लिए यूज होती है तो आपने लिख दिया app.get और जो आपका root path है जिसे हम slash से define कर रहे है उसको आपने लिख दिया और इसको हमने दो parameter है यह function दो parameter को लेता है तो दोनों parameter को हम लिख देते हैं कॉमा करके लिख देंगे पहला parameter है request जिसे हम लिखेंगे req से और दूसरा जो parameter है वो है response उसको लिख लिखेंगे req से अभी क्या करेगा यह function एक method एक method को call कर देगा जो method लेगा parameter एक call करने के लिए एक कोई argument लेगा तो अब अगली line में हम लिख देंगे कि यह function है एक method को call कर रहा है जो है response.res.cent और यह एक यह call करेंगे इसको एक argument के साथ argument आप कुछ भी लिख सकते हो यहां पर आपने लिख दिया है हाई अब यह जो method है यह क्या करेगी इस argument को यह content है यह text है इसको भेज देगी आपके client को client अगर आपको restful APIs के बारे में और जानना है तो मैं बताती हूं जल्ली से post का use करते हो आप create करने के लिए record को put का use करते हो update करने के लिए और delete का use करते हो delete करने के लिए इसके बाद आप चाते हों कि आपका server start हो तो उसको start करने के लिए आप एक method है जिसको call करोगे उस method का नाम है app.listen इस method को call करके express.js का server start हो जाता है तो इस server को आपने start कर लिया app.listen method को call करके अब यह जो method है यह दो parameter को लेती है पहला parameter है आपका port number. port number यहाँ पर 3000 है और उसको हम लिखेंगे API port और दूसरा यह लेगी callback function को comma करके आप लिख सकते हो callback function callback function को लिखने का तरीका होता है पहले आप बनाओगे bracket simple bracket उसके बाद आप equal to और arrow बना का sign करोगे तो यह बन गया callback function तो जब भी आपका यह server run होगा उस वक्त आपका यह callback function भी invoke हो जाएगा अब आप क्या कर सकते हो यह callback function है इसके अंदर कोई भी message आप print करा सकते हो तो print कराने के लिए हम लिखते है console.log अगर कोई भी message को print कराना है कहीं भी आपको देखना है तो आप console.log का use करते हो तो आप यहाँ पर लिख दोगे console.log और जो भी आपका message है वो तो लिखते है console.log और brackets के अंदर आपने message लिख लिया कि server इस port पर run हो रहा है आप यह बताना चाहरे हो तो आप लिखोगे server running on port जो भी आपका port number is 3000 यहाँ पर 3000 डिरेक्टली ना लिखे आप API port करो लिखोगे और उसको आप interpolate कर दोगे इसको dynamic बना रहे है तो on port इसको लिखने का dynamic बनाने का तरीका हो दर डॉलर उसके बाद आपने API port लिखा क्यूंकि अगर आप कोई भी port चेंज करना चाहरे हो तो आप इसको dynamic बना लो और साथ में backtick का यूज करके अभी dynamic बन गया इस file को save कर लो तो अब इस file को start करने की command है node index.js क्यूंकि index.js आप एंटर करो तो आपको आपने जो भी message लिखाता है यहां पर प्रिंट हो गया है अब बाकि आप यहां पर जाके देख लो localhost 3000 में आपको high लिखा हुआ दिखेगा इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देती हूं ताकि आपको देखने में आसानी लगे तो इस तरीके से हमने देखा कि आप कैसे node.js में आप first file index.js को बना रहे हो और इसका result finally आप देख रहे हो आप